chhattisgarh की तमाम बड़ी खबरों के साथ आपका स्वागत है। मैं हूं लीना। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का बड़ा ऐलान, कोरोना से मृत पत्रकारों के आश्रितों को मिलेगा 5 लाख। ऑनर किलिंग की बजाय प्रेम प्रसंग का मामला, प्रेमी ने हत्या के बाद परिजनों को फंसाने की रची साजिश। 2.5 साल के सवाल पर बोले सिंहदेव, इस पर फैसला हाईकमान को करना है। पकड़ में आए फर्जी तहसीलदार और आरआई, लॉकडाउन में दुकानदारों से कर रहे थे उगाही। और छत्तीसगढ़ में हो रही है दुर्लभ जीवों की तस्करी, पेंगोलिन का ग्राहक तलाश रहे 2 तस्कर बंदी। अब देखते हैं खबर विस्तार से। कोरोना से दिवंगत हुए मीडिया कर्मियों के आश्रित परिजनों को छत्तीसगढ़ सरकार 5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। इसके अलावा जो मीडिया कर्मी कोविड से पीड़ित होने पर अस्पताल में भर्ती होकर इलाज कराए हैं, उनके इलाज में आए खर्च की प्रतिपूर्ति भी नियमों के तहत राज्य शासन करेगा।
कोविड पीड़ित संचार प्रतिनिधियों के परिवारों की जानकारी जनसंपर्क संचालनालय द्वारा अपने एकत्र की जा रही है। कोरोना से दिवंगत मीडिया कर्मी के आश्रित परिजनों या इलाज कराने वाले मीडिया कर्मी निर्धारित प्रपत्र में आवेदन पत्र अभिलेखों सहित संबंधित जिला जनसंपर्क कार्यालय में जमा कर सकते हैं। मीडिया कर्मियों को यह आर्थिक सहायता देने के लिए पत्रकार कल्याण कोष समिति की बैठक शीघ्र ही बुलाई जा रही है। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने बजट भाषण 2021 और 22 में मीडियाकर्मी की असामयिक मृत्यु पर संचार प्रतिनिधि कल्याण सहायतार्थ नियम के तहत आर्थिक सहायता राशि को 2 लाख रुपए से बढ़ाकर 5 लाख रुपए किए जाने की घोषणा की थी। इस घोषणा की IJF के प्रदेश अध्यक्ष शरणजीत सिंह सहित वरिष्ठ पत्रकारों और पत्रकार संगठनों ने पदाधिकारियों ने सराहना की है। वहीं रायपुर प्रेस क्लब के अध्यक्ष दामू अम्बेडाले ने सहायता राशि को बढ़ाकर 10 लाख रुपए की मांग की है।
माननीय मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने बजट के दौरान पत्रकारों की असामयिक मृत्यु पर परिवार को 5 लाख रुपए की सहायता राशि उपलब्ध कराने की जो घोषणा की थी, रायपुर प्रेस क्लब ने तत्काल उसे आभार व्यक्त किया था। आज हालत काफ़ी गंभीर ले चुका है। उपचार में पत्रकार साथियों की आर्थिक स्थिति बुरी तरह प्रभावित हो चुकी है और संक्रमण से दिवंगत पत्रकारों के परिवार एकदम असहाय हो गए हैं। इसलिए संचार प्रतिनिधि असामयिक मृत्यु सहायता राशि पूर्व घोषित 5 लाख रुपए से बढ़ाकर 10 लाख रुपए की जानी चाहिए। छत्तीसगढ़ के संवेदनशील मुख्यमंत्री से उम्मीद है कि वह अपने राज्य के दिवंगत पत्रकारों के परिजनों को 10 लाख रुपए की सहायता राशि उपलब्ध कराने का फैसला जल्द से जल्द ले, ताकि आने वाले पत्रकार साथियों को और गंभीर रूप से पीड़ित पत्रकारों को सहायता राशि मिल सके।
और उनका स्वागत करता है। घोषणा की 5 लाख रुपए दिए जा रही है। जिन पत्रकारों को विगत दिनों कोरोना काल में निधन हुआ है उनके परिवारों को आर्थिक सहायता दी जा रही है। हम माननीय मुख्यमंत्री जी का आभार प्रकट करते हैं और धन्यवाद करते हैं और पूरे chhattisgarh प्रदेश की ओर से chhattisgarh शासन को अच्छी पहल का स्वागत करता है पत्रकार संगठन इंडियन जर्नलिस्ट फेडरेशन IJF और IJF के परिवार की ओर से पूरे प्रदेश के पत्रकारों संगठन की ओर से माननीय मुख्यमंत्री जी को साधुवाद और धन्यवाद ज्ञापित करता है।
कोरबा के कटघोरा थाना अंतर्गत ग्राम तुमान में हुई एक युवती की हत्या की गुत्थी को सुलझाने में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। कल तक पुलिस को इस मामले में ऑनर किलिंग को समझाते हुए मृतका के परिजनों से पूछताछ कर रही थी, मगर जब परतें खुलनी शुरू हुई तब पता चला कि युवती की हत्या उसके प्रेमी ने ही की थी।
हत्या के इस मामले की जांच में पहुंचे साइबर सेल व खोजी कुत्ते ने मृतका कृष्णा कुमारी गोस्वामी के परिजनों पर संदेह जताया। साइबर सेल ने जांच में पाया कि कृष्णा के मोबाइल से मैसेज किया गया है, जिसमें कृष्णा के द्वारा लिखा गया था कि अपने पिता से उसको जान का खतरा है। इसके बाद कटघोरा पुलिस द्वारा पिता पुत्र समेत 4 लोगों को संदेही के रूप में पूछताछ के लिए थाने लगाया गया। मगर इस हत्याकांड में पुलिस की गहन जांच में जो तथ्य सामने आए उसके मुताबिक युवती की हत्या परिजनों ने नहीं बल्कि उसके प्रेमी संजय चौहान ने की थी। संजय ने टेलीविजन सीरियल क्राइम पेट्रोल को देखकर ऐसे अंदाज में इस हत्या को अंजाम दिया। हत्या के बाद उसने कृष्णा के मोबाइल से अपने मोबाइल व कटघोरा के युवक नेमेंद्र के मोबाइल पर मैसेज पोस्ट किया कि मुझे बचा लो, मेरे पिताजी मुझे मार डालेंगे। यहाँ पुलिस कुछ समय के लिए उलझ गई, मगर गहन जांच, पूछताछ और सर्विलेंस से हत्या के इस मामले का 24 घंटे के भीतर ही खुलासा हो गया।
उस साड़ी में उसके गले में फंसा करके उसको खींचा तो लड़की जो है वहीं पर बाड़ी के जो ज़मीन है वहाँ पे गिर पड़ी और उसके बाद जो लड़का जो है उसकी जान नहीं गया होगा करके पुनः जो है लड़की के जो दोनों पैर हैं उसमें अपना पैर रख करके लड़की के गले को फिर से टाइट किया तो लड़की की जान चली गई। और इस तरीके से लड़का जो है वहाँ से चला गया और अपने घर में पुनः जो दूर में गाड़ी को छोड़ा हुआ था जंगल तरफ, वहाँ पर बाइक में आया था, बाइक को लेकर अपने घर चला गया था और घर में वहाँ पर था। इस प्रकार से घटना घटित हुई थी।
प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव से एक बार फिर पूछा गया कि क्या सरकार के 2.5 साल पूरे होने के बाद आप मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि इस पर फैसला हाईकमान को करना है, वे जो फैसला करेंगे वो हमें मान्य होगा।
प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री टीएन सिंहदेव से एक बार फिर पूछा गया कि क्या सरकार के 2.5 साल पूरे होने के बाद आप मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि इस पर फैसला हाई कमान को करना है, वो जो फैसला करेंगे हमें वो मान्य होगा। अपने गृह जिले में कोविड सेंटर के अवलोकन के लिए निकले स्वास्थ्य मंत्री टीएन सिंहदेव से पत्रकारों ने पूछा कि जून के महीने में chhattisgarh की कांग्रेस सरकार के 2.5 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं, क्या अब वे मुख्यमंत्री की कुर्सी संभालेंगे? इसके जवाब में टीएन सिंहदेव ने कहा कि ये सब राहुल और सोनिया के ऊपर है, जो उनका फैसला होगा उसी के मुताबिक हमें चलना होगा। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि कोई भी बात हमें अपने मन में नहीं रखनी चाहिए।
ये सब राहुल जी के और सोनिया जी के निर्णय की बात होती है। कोई ढाई की बात अमूमन नहीं रखना चाहिए मन में, उनका निर्णय है, वो जैसा चाहेंगे वैसा आगे हम लोग चलेंगे।
जगदलपुर के गांवों में लॉकडाउन के दौरान समय पर दुकान बंद नहीं करने का आरोप लगाकर दुकानदारों का चालान काटने वाले फर्जी तहसीलदार और राजस्व निरीक्षक को पुलिस ने पकड़ लिया। इनके पास से फर्जी चालान और दुकानदारों से वसूली की गई रकम भी बरामद की गई है। पुलिस को सूचना मिली थी कि जगदलपुर और आसपास के इलाकों में कुछ व्यक्ति अपने आप को तहसीलदार और राजस्व अधिकारी बताकर लॉकडाउन में निर्धारित समय सीमा में दुकान बंद नहीं होने की बात कहते हुए दुकानदारों से फर्जी तरीके से चालान काटकर रुपए की उगाही कर रहे हैं। पुलिस ने जांच के दौरान इस मामले के संदेही जीत और मोहम्मद शहबाज खान को घेराबंदी कर पकड़ा। दोनों की तलाशी लेने पर 16 फर्जी चालान की प्रति मिली। इसके अलावा 50,000 रुपए नकद और 2 मोबाइल भी बरामद किया गया। आरोपी जीत रक्षित के पास एक परिचय पत्र भी मिला, जिसमें उसके तहसीलदार के रूप में जगदलपुर में पदस्थ होने का उल्लेख है। दोनों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है।
तहसीलदार और राजस्व का अधिकारी बताकर जो है लॉकडाउन के दौरान दुकानदारों पर जो है चालानी कार्रवाई के नाम से रुपए पैसे की उगाही किया जा रहा है। और इस संबंध में जो है तहसीलदार जगदलपुर की ओर से थाना कोतवाली में ज्ञापन भी प्राप्त हुआ था और ज्ञापन के आधार पर इस मामले में जो आरोपी हैं उनके विरुद्ध धारा 419, 420, 467, 468, 471, 170 और 34 भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत आरोपियों के विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध कर अनुसंधान में लिया गया था।
लुप्त होने की कगार पर पहुंच चुके दुर्लभ वन्यजीव पेंगोलिन की तस्करी कर बेचने की फिराक में ग्राहक तलाश रहे दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपियों के कब्जे से दुर्लभ पेंगोलिन भी बरामद किया गया है, जिसे जंगलों से पकड़कर लाने की बात उनके द्वारा कही जा रही है।
इस दुर्लभ वन्य जीव पेंगोलिन की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 5 लाख रुपए आंकी गई है। आरोपियों के खिलाफ पुलिस ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत जुर्म दर्ज कर मामले की जांच की जा रही है। आपको बता दें कि सराईपाली थाना क्षेत्र के बलौदा पुलिस चौकी अंतर्गत ग्राम जामपाली से पुलिस को सूचना मिली कि कुछ लोग दुर्लभ वन्य जीव बेचने की फिराक में घूम रहे हैं। सूचना की तस्दीक के लिए चौकी प्रभारी अपनी टीम के साथ जामपाली रवाना हुए। इसी बीच नाला के पास दो व्यक्ति संदिग्ध रूप से देखे गए। उनके पास प्लास्टिक की एक थैली में दुर्लभ वन्य जीव पेंगोलिन रखा होना पाया गया, जिसके बारे में पूछताछ करने पर जंगल से पकड़कर लाने की बात उनके द्वारा कही गई और वे उसे बेचने की फिराक में ग्राहक तलाश रहे थे। वन्यजीव की तस्करी के मामले में दोनों आरोपी डमरू सिदार और नेपाल सिदार को हिरासत में लेकर उनके खिलाफ वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम 1972 की अलग अलग धाराओं के तहत कार्यवाही भी की जा रही है।
चौकी बलौदा क्षेत्र में सूचना मिली कि किन्हीं दो व्यक्तियों के द्वारा जो विलुप्त प्रजाति का वन्य जीव है पेंगोलिन, उसे पकड़कर बेचने के लिए ग्राहक की तलाश की जा रही है। सूचना मिलते ही तुरंत चौकी प्रभारी बलौदा के द्वारा अपनी टीम लेकर घटनास्थल रवाना हुए जामपाली में, जहां पर उन्हें दो व्यक्ति संदिग्ध व्यक्ति मिले, जिनके द्वारा ये जो विलुप्त प्रजाति का वन्य जीव है उसकी बिक्री के लिए ग्राहक तलाश की जा रही थी।
सूरजपुर के दौरे के समय लैंडिंग के दौरान स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव के हेलीकॉप्टर का शीशा क्रैक हो गया। इस दौरान कोई घटना नहीं घटी और हेलीकॉप्टर पर सवार स्वास्थ्य मंत्री सिंहदेव समेत सभी लोग बाल बाल बच गए।
स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव सूरजपुर के ओडगी स्थित धरसेड़ी गांव गए थे, जहां कुएं की खुदाई के दौरान हादसा हुआ था और 3 लोग मारे गए थे। जिस हेलीकॉप्टर से सिंहदेव धरसेड़ी गांव गए थे, वापसी के दौरान उस हेलीकॉप्टर का शीशा क्रैक हो गया। इस दौरान किसी को भी कोई चोट नहीं आई और सभी ने राहत की सांस ली। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इस घटना की जानकारी मिलते ही स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव से दूरभाष पर चर्चा कर उनका कुशलक्षेम पूछा। राज्य शासन के निर्देश पर हेलीकॉप्टर के चीफ पायलट और विमानन विभाग के अतिरिक्त संचालक इस पूरी घटना के विभिन्न पहलुओं की जांच कर अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे।
हाँ, उसका वो कांच फट गया है, वो हवा में ही हल्का हल्का फैल रहा था। हम लोग भी उस समय कोई समझ नहीं पाए। जब लैंड किए तो पायलट ने बताया, देखा कि वो जैसे मकड़ी का जाल बन जाता है, तो पायलट के दाहिने तरफ, पायलट के तरफ का जो कांच है वो पूरा फटने के और सामने सामने ही वो फट रहा था, दिख रहा था कि कांच फटते जा रहा है।
छत्तीसगढ़ में कोरोना को लेकर कल सबसे अच्छे आंकड़े हैं। करीब 2 महीने के बाद छत्तीसगढ़ में कोरोना के सबसे कम आंकड़े आए हैं। छत्तीसगढ़ में कल मौत और मरीज दोनों के आंकड़े बेहद कम हैं।
प्रदेश में कल 1655 नए मरीज मिले, जबकि 37 लोगों की मौत हुई है। वहीं 4521 मरीज स्वस्थ हुए हैं। सूरजपुर में कल सबसे ज्यादा 171 नए मरीज मिले हैं, जबकि रायगढ़ में 131, सरगुजा में 151, जांजगीर में 100, रायपुर में 61 मरीज मिले हैं। जांजगीर में सर्वाधिक 8 लोगों की कोरोना से मौत हुई है, जबकि रायगढ़ में 6, रायपुर में 4, बलौदाबाजार में 3 लोगों की मौत हुई है।
कोरोना की दूसरी लहर से भारी नुकसान और तीसरी लहर से बच्चों को होने वाले प्रभाव की आशंका के मद्देनजर छत्तीसगढ़ में अभी से तैयारी की जा रही है। यहाँ स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव के गृह जिले में पहला पीडियाट्रिक कोविड वार्ड तैयार हो रहा है, जो सर्व सुविधायुक्त है और बच्चों की मानसिक दशा के मुताबिक इसका इंटीरियर तैयार किया गया है।
कोरोना की दूसरी लहर ने स्वास्थ्य विभाग को काफी कुछ सिखा दिया है। यही वजह है कि संभावित तीसरी लहर का सामना करने के लिए अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल प्रबंधन अभी से सजग नजर आ रहा है। विशेषज्ञों का मानना है कि संभावित तीसरी लहर का प्रभाव बच्चों पर ज्यादा पड़ेगा। इससे निपटने के लिए अभी से अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल प्रबंधन द्वारा विशेष तैयारियां की जा रही हैं। प्रबंधन द्वारा यहां बच्चों के लिए ऑक्सीजन युक्त 20 बेड का कोविड वार्ड तैयार किया जा रहा है। इस वार्ड को बच्चों के अनुरूप तैयार किया जा रहा है। अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल की कंसल्टेंट प्रियंका कुरिल ने बताया कि वार्ड में चारों ओर वॉलपेपर लगाए गए हैं ताकि इलाज के दौरान बच्चों का मनोबल बढ़े और उन्हें इस बात का एहसास न हो कि उनका इलाज किसी कोविड अस्पताल में चल रहा है।
तीसरी लहर को लेकर जो पीडियाट्रिक वार्ड है वो 20 बेड का तैयार किया गया है। जो हमारा आईसीयू है, नया आईसीयू जो बना है 20 बेड का, उसके नीचे वाला फ्लोर है हमारा फर्स्ट फ्लोर, उसमें 20 बेड का माननीय मंत्री जी के निर्देशानुसार तैयार किया गया है, जो फुली सेंट्रलाइज्ड है, ऑक्सीजन की सप्लाई है उसमें। और साथ ही जो उसमें हम लोग ने इंटीरियर जो डिज़ाइन किया है वो बच्चों के हिसाब से किया है, ताकि बच्चों की जो मानसिक जो स्थिति है वो थोड़ा घर जैसा माहौल उनको मिल सके।
मेडिकल कॉलेज की डीन और अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर लेकिन सिंह के मार्गदर्शन में अस्पताल कंसल्टेंट प्रियंका कुरिल अपनी टीम के साथ इस विशेष कोविड वार्ड एक अलग रूप देकर तैयार करने में जुटी हुई है।
रायपुर के तेलीबांधा इलाके में 3 गांजा तस्करों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। गांजा तस्कर निखिल यादव, मनीष सिंह और जितेंद्र दास के पास से 21 किलो गांजा और 83,000 नकदी समेत एक कार जब्त की गई है। गांजे की कीमत करीब 1.5 लाख रुपए बताई जा रही है। सूरजपुर जिले के ओडगी ब्लॉक के धरसेड़ी गांव में बन रहे कुएं की मिट्टी धसकने से अंदर 3 मजदूर फंस गए। करीब 24 घंटे तक चले रेस्क्यू के बाद भी तीनों को नहीं बचाया जा सका। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सूरजपुर कलेक्टर को तीनों मृत श्रमिकों के परिजन को 5-5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने को कहा है।
हादसे में मारे गए तीनों मजदूर धरसेड़ी के रहने वाले थे। उनकी पहचान नामसाय, नागेंद्र और सज्जन सिंह के रूप में की गई है। तीनों रोजी रोटी की आस में कुएं का काम करने आए थे। मनरेगा के प्रोजेक्ट के तहत ये कुआं खोदा जा रहा था। अगले दिन मृतकों के परिजनों से मिलने के लिए स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव भी पहुंचे।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए DB LIVE के साथ। नमस्कार।